हेलो, गुड मॉर्निंग, जोहार, मैं संजय और आप देख रहे हैं news jharkhand. चलिए जानते हैं आज के मुख्य 25 बड़ी खबरों को।
पहली बड़ी खबर की बात को तो खुशखबरी, राज्य सरकार के कर्मियों को होली के लिए दो दिनों की छुट्टी की घोषणा। खबर है झारखंड की राजधानी रांची की, जहां राज्य सरकार के कर्मियों के लिए खुशखबरी है। अब होली की दो दिनों की छुट्टी मिलेगी, साथ ही साप्ताहिक छुट्टी रविवार भी जुड़ जाए, यानी एक साथ तीन दिनों की छुट्टी होगी। जी हां, कार्मिक प्रशासनिक सुधार एवं राजभाषा विभाग ने होली की छुट्टी में संशोधन करते हुए 18 मार्च के साथ साथ 19 मार्च यानी शनिवार को भी अवकाश घोषित की है। संयुक्त सचिव ओम प्रकाश शाह के हस्ताक्षर से जारी अधिसूचना में कहा गया है कि राज्य सरकार ने पूर्व में 18 मार्च यानी शुक्रवार को होली की छुट्टी घोषित की थी, लेकिन कई जगहों पर होली 19 मार्च को भी मनाया जा रहा है। ऐसे में राज्य सरकार ने 19 मार्च यानी शनिवार को भी होली की छुट्टी घोषित की है। अब राज्य सरकार के कर्मी 18 और 19 मार्च दो दिन होली के अवकाश का आनंद उठा सकेंगे। वहीं रविवार की साप्ताहिक छुट्टी भी लोगों की इस आनंद को दोगुना कर देगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो हजारीबाग के चौपारण में चोरों ने एटीएम तोड़ा, 26 लाख से अधिक की चोरी का अनुमान, पुलिस ने शुरू की जांच। हजारीबाग के चौपारण में चोरी की बड़ी वारदात को अंजाम दिया गया है। चौपारण प्रखंड जीटी रोड सिंघरावा के एसबीआई एटीएम को तोड़कर करीब 26 लाख रुपए की चोरी की गई है। वारदात को बुधवार देर रात अंजाम दिया गया है। दावा किया जा रहा है कि घटना से पहले एटीएम में पैसे डाले गए थे, इसके कुछ समय बाद वारदात को अंजाम दिया गया है। फिलहाल बैंक के अधिकारी इस बारे में कोई जानकारी नहीं दे रहे हैं। घटना की जानकारी मिलने के बाद पुलिस व बैंक के अधिकारी मौके पर पहुंचे। करीब दो घंटे तक एटीएम में जांच की गई। बताया जा रहा है कि अपराधियों ने अपनी पहचान गुप्त रखने के लिए सीसीटीवी कैमरे को भी नुकसान पहुंचाने का प्रयास किया है। पुलिस एटीएम में मिले कुछ सबूतों के आधार पर जांच को आगे बढ़ा रही है। पुलिस सूत्रों का दावा है कि एटीएम को काटकर पैसे की निकासी की गई है। फिलहाल इस बात की जांच की जा रही है कि घटना के समय एटीएम के अंदर कुल कितनी राशि मौजूद थी। अगली बड़ी खबर की बात करें तो राज्यपाल ने लौटाई झारखंड में मॉब लिंचिंग विधेयक की फाइल। रमेश बैस ने विधेयक के हिंदी और अंग्रेजी प्रारूप में गिनाई खामियां, कहा भीड़ को सही तरीके से करे परिभाषित। झारखंड राजभवन ने झारखंड भीड़ हिंसा एवं भीड़ लिंचिंग निवारण विधेयक को वापस लौटा दिया है। इसमें कहा गया है कि सरकार इस विधेयक में भीड़ को सही तरीके से परिभाषित करे। इसके अलावा विधेयक के हिंदी और अंग्रेजी प्रारूप में भी कई अंतर बताए गए हैं। इससे पहले राज्यपाल रमेश बैस ने इस पर विधि सम्मत परामर्श लिया था। बताया गया है कि विधेयक में दो या दो से अधिक व्यक्तियों के समूह को भीड़ कहा गया है। राजभवन ने इसी पर आपत्ति की है, साथ ही इसे सही ढंग से परिभाषित कर सुधार करने को कहा गया है। झारखंड विधानसभा ने पिछले साल 21 दिसंबर को शीतकालीन सत्र के दौरान इस विधेयक पर अपनी स्वीकृति प्रदान की थी। इसमें प्रावधान किया गया है किसी का सामाजिक या व्यावसायिक बहिष्कार करना भी भीड़ हिंसा कहलाएगा। दो या दो से अधिक लोगों द्वारा हिंसा करने पर इसे कानून की नजरों में भीड़ हिंसा माना जाएगा। इसमें किसी व्यक्ति की मौत होने पर दोषी को आजीवन कारावास और 5 से 25 लाख तक के जुर्माने की सजा का प्रावधान किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो देवघर में एक सौ चौवन पदों पर निकली भर्तियां, ऐसे करें अप्लाई। झारखंड के देवघर में एक पदों पर भर्तियां निकली है। ये भर्तियां देवघर एनएचएम रिक्वायरमेंट 2022 के तहत निकाली गई है। इसके लिए आधिकारिक वेबसाइट पर नोटिस भी जारी किया गया है। जो लोग यह नौकरी करना चाहते हैं वे प्रकाशित नोटिफिकेशन को अच्छी तरीके से पढ़े और आवेदन की प्रक्रिया को जल्द से जल्द पूरा करें। देवघर एनएचएम रिक्वायरमेंट 2022 के तहत देवघर में staff nurse, ANM, lab technician, pharmacist, GNM समेत एक सौ चौवन पदों पर भर्ती किया जाएगा। इन पदों पर आवेदन करने के लिए उम्मीदवारों की योग्यता पदों के अनुसार अलग अलग निर्धारित किया गया है। आयु में छूट की जानकारी आप नोटिस से प्राप्त करें। आप अधिक जानकारी के लिए और आवेदन करने के लिए Deoghar dot N I C dot I N पर जा सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि 5 अप्रैल 2022 निर्धारित की गई है। खबरों में आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। अगली बड़ी खबर की बात करें तो रांची में होली और शब ए बारात को लेकर फ्लैग मार्च, संवेदनशील स्थानों पर रखी जाएगी विशेष नजर। होली और शब ए बारात के अवसर पर कानून व्यवस्था और आपसी सौहार्द बना रहे, इसको लेकर होली के त्यौहार के पूर्व संध्या पर रांची पुलिस विभिन्न सड़कों पर फ्लैग मार्च किया। इस फ्लैग मार्च में संबंधित इलाके के थाना प्रभारी और डीएसपी शामिल थे। रांची के ग्रामीण इलाकों से लेकर शहरी इलाकों में पुलिस की टीम ने देर शाम तक फ्लैग मार्च करती रही। पुलिस अधिकारियों ने बताया कि होली और शब ए बारात में हुड़दंग नहीं हो, इसको लेकर फ्लैग मार्च निकालकर शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए संदेश दिया है। सिटी डीएसपी अमित कुमार ने बताया कि होली को लेकर असामाजिक तत्वों पर कड़ी नजर रखी जाएगी। अगली बड़ी खबर की बात तो रांची का तापमान पहुंचा 34 डिग्री सेल्सियस। जानिए आज होली के दिन कैसा रहेगा मौसम। झारखंड में मौसम अब बदलने लगा है। कई जिलों में तापमान बढ़ने लगा है और लोगों को गर्मी का एहसास होने लगा है। माना जा रहा है कि अगले दो से तीन दिनों में रांची के अधिकतम तापमान में दो से तीन डिग्री सेल्सियस की वृद्धि हो सकती है। राजधानी रांची में मौसम ने अब धीरे धीरे अपना रुख बदलना शुरू कर दिया है। अधिकतम तापमान में बढ़ोतरी के कारण लोगों को अब गर्मी का एहसास होने लगा है। सत्रह मार्च तक अधिकतम तापमान चौंतीस डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया है। वहीं होली के दिन मौसम की बात करें तो आज 18 मार्च को मौसम साफ रहेगा। वहीं 19 मार्च यानी कल आसमान में कहीं-कहीं पर आंशिक बादल छाए रहेंगे। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड में पंचायत चुनाव की तैयारी तेज, तारीखों की घोषणा पर यह है अपडेट। झारखंड में लंबे समय के इंतजार के बाद पंचायत चुनाव यानी गांव की सरकार चुनने की तैयारियां अब अपने अंतिम चरण में हैं। प्राप्त जानकारी के अनुसार राज्य में त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था के तहत अप्रैल मई में पांच चरणों में चुनाव कराए जा सकते हैं। आगामी 25 मार्च को झारखंड विधानसभा के बजट सत्र के समापन के बाद इसकी घोषणा की जा सकती है। मुख्यमंत्री hemant soren और राज्य के संसदीय कार्य एवं ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम विधानसभा में स्पष्ट कर चुके हैं कि सरकार जल्द से जल्द पंचायत चुनाव कराने के पक्षधर है। राज्य के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने भी कहा है कि बजट सत्र के समापन के बाद पंचायत चुनाव की तिथियां घोषित की जा सकती है। अगली बड़ी खबर की बात तो F I H junior world cup के लिए भारतीय टीम में झारखंड के तीन खिलाड़ी चयनित। साउथ अफ्रीका में एक से बारह अप्रैल तक F I जूनियर महिला वर्ल्ड कप हॉकी प्रतियोगिता खेली जाएगी। इसके लिए हॉकी इंडिया ने गुरुवार को 20 सदस्यीय भारतीय जूनियर महिला हॉकी टीम की घोषणा की है। इसमें झारखंड से सलीमा टेटे, संगीता कुमारी और ब्यूटी डुंगडुंग भी चुनी गई है। झारखंड की तीनों खिलाड़ी सिमडेगा जिले की है। बड़ी बात यह है कि भारतीय टीम की जो है कैप्टन की जिम्मेदारी भी झारखंड की सलीमा टेटे को दी गई है, जिसने टोक्यो ओलंपिक में शानदार प्रदर्शन किया था। अगली बड़ी खबर की बात तो गर्मी में राज्य में कहीं भी पेयजल समस्या की शिकायत मिली तो खैर नहीं। मिथिलेश पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के मंत्री मिथिलेश कुमार ठाकुर ने गुरुवार को अधिकारियों और अभियंताओं के साथ बैठक के दौरान स्पष्ट निर्देश दिया है कि गर्मी में पूरे राज्य में कहीं भी पेयजल की समस्या नहीं होनी चाहिए। उन्होंने विभाग के अभियंताओं को सख्त हिदायत देते हुए कहा है कि गर्मी के दिनों में राज्य के किसी भी हिस्से में पानी की किसी भी प्रकार की समस्या से संबंधित कोई भी शिकायत नहीं आनी चाहिए। यदि कोई शिकायत किसी भी माध्यम से उन्हें मिलती है तो उसके लिए संबंधित कनीय अभियंता, सहायक अभियंता, कार्यपालक अभियंता और अधीक्षण अभियंता जिम्मेवार होंगे। दोषी के विरुद्ध अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाएगी। मंत्री ने कहा है कि युद्ध स्तर पर अभियान चलाकर चापाकल मरम्मती कार्य शुरू कर जलापूर्ति सुनिश्चित किया जाए और मरम्मती वाहन पर चापाकल मरम्मती वाहन एवं मोबाइल नंबर लिखवाने का निर्देश दिया है। अगली बड़ी खबर की बात करें तो बस स्टैंड की दुकानों में लगी आग, सारा सामान जलकर खाक, पीड़ितों ने की मुआवजे की मांग। झारखंड के जामताड़ा बस स्टैंड के समीप सड़क किनारे फुटपाथ पर बनी पांच अस्थायी दुकानों में बुधवार की रात करीब दो से ढाई बजे आग लग गई। दमकल की गाड़ियों ने आग पर काबू पाया, इसमें सारा सामान जलकर राख हो गया। आग लगी की घटना से पीड़ित दुकानदारों की होली फीकी हो गई है। मौके पर पहुंचे विधायक इरफान अंसारी ने उन्हें आर्थिक मदद की है। इधर दुकानदारों ने मुआवजे की मांग की है। आग लगने से जूता, चप्पल, रिपेयरिंग के सामान, चाय की दुकान, रजाई गद्दा की दुकान व होटल के सामान जलकर खाक हो गए हैं। आग लगी के कारणों का पता नहीं चल सका है। आग लगने से उन गरीबों की होली फीकी हो गई है। अगली बड़ी खबर की बात तो हजारीबाग में शांति व्यवस्था के लिए पुलिस बलों का फ्लैग मार्च। होली और शब ए बारात के मद्देनजर पुलिस बलों ने गुरुवार को फ्लैग मार्च किया। इस दौरान प्रशासन ने लोगों से अपील की है कि त्यौहार के दौरान शांति व्यवस्था भंग नहीं हो, इस बात का खास ख्याल रखा जाए। त्यौहार के दौरान आपसी सौहार्द बिगाड़ने वालों पर प्रशासन सख्त कार्रवाई करेगा। अगली बड़ी खबर की बात करें तो झारखंड के व्यावसायिक शिक्षकों की होली इस वर्ष भी रहेगी फीकी, आठ माह से नहीं मिला है वेतन। झारखंड के सरकारी प्लस टू विद्यालयों में कार्यरत व्यावसायिक प्रशिक्षकों की होली इस वर्ष भी फीकी रहेगी, जिसके लिए झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद रांची तथा आउटसोर्सिंग कंपनी पूरी तरह जिम्मेवार है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद रांची के द्वारा व्यावसायिक शिक्षा को कंपनियों के द्वारा दो से ही संचालित किया जा रहा है। शुरुआत से ही कभी भी समय पर वेतन का भुगतान व्यावसायिक प्रशिक्षकों का नहीं किया गया है, जबकि इनका वेतन का भुगतान महीनों के पहले सप्ताह में ही करने का प्रावधान है। बिना वेतन ही पिछले वर्ष के भांति इस वर्ष भी उनकी होली फीकी रहनी तय है। इसके लिए सिर्फ और सिर्फ झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के अधिकारीगण जिम्मेवार हैं, क्योंकि इन लोगों के द्वारा ही कंपनियों को मनमानी करने का पूरा छूट दिया गया है, जिसका परिणाम है कि होली जैसे पर्व के अवसर पर भी व्यावसायिक प्रशिक्षकों का वेतन भुगतान नहीं किया गया है। अगली बड़ी खबर की बात करूं, कुख्यात अपराधी सुरेश साव गिरफ्तार। कोडरमा के जयनगर थाना मामले में वांछित और कुख्यात अपराधी सुरेश साव को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। जानकारी के अनुसार सुरेश साव गोलीकांड के अलावा कई अन्य मामलों में भी फरार चल रहा था। हालांकि इसकी गिरफ्तारी के लिए गठित टीम में जयनगर थाना प्रभारी ऋषिकेश सिन्हा सहित तकनीकी शाखा के कई पुलिसकर्मी शामिल थे। गुरुवार को टीम ने कुख्यात अपराधी सुरेश साव को कोडरमा रेलवे स्टेशन के सामने तिलैया बस डिपो से गिरफ्तार किया है। अगली बड़ी खबर की बात तो होली और शब ए बारात को लेकर धनबाद में फ्लैग मार्च, शांतिपूर्वक पर्व को मनाने की अपील। गुरुवार को होली का दहन और शुक्रवार यानी आज होली और शब ए बारात दोनों ही मनाई जा रही है। हालांकि होली कहीं कहीं शुक्रवार को और कहीं कहीं शनिवार को मनाई जाएगी। पर्व त्योहारों को ध्यान में रखते हुए जिले के संवेदनशील स्थानों में बृहस्पतिवार को शहर में फ्लैग मार्च निकाला गया और लोगों से शांतिपूर्वक त्यौहार को मनाने की अपील की गई है। होली और शब ए बारात के मद्देनजर धनबाद कोयलांचल के विभिन्न थाना क्षेत्रों में सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद देखने को मिल रही है। विभिन्न थाना क्षेत्रों में स्थानीय थानेदारों के द्वारा फ्लैग मार्च कर लोगों को शांतिपूर्वक तरीके से होली और शब ए बारात मनाने की अपील की जा रही है। अगली बड़ी खबर की बात को दो आम लोगों के लिए खुलेंगे राजभवन के दरवाजे, 21 से 27 मार्च तक कर सकेंगे उद्यान का दीदार, 2 बजे तक मिलेगा प्रवेश। राज्य के लोगों के लिए अच्छी खबर है। आगामी 21 मार्च से 27 मार्च 2022 तक राजभवन रांची के दरवाजे आम लोगों के लिए खुले रहेंगे। इस दौरान लोग सुबह 10 बजे से शाम 4 बजे तक उद्यान का भ्रमण कर सकेंगे। उद्यान में प्रवेश राजभवन के गेट नंबर 2 से होगा। विधिवत जांच के बाद दोपहर 2 बजे तक लोगों का प्रवेश हो सकेगा। भ्रमण के लिए आने वाले लोगों को पहचान पत्र साथ रखना होगा। कोविड नाइन्टीन के लिए निर्देशित सभी जो है मापदंडों का अनुपालन सुरक्षित करना होगा। राज्यपाल के विशेष कार्य पदाधिकारी राकेश कुमार की ओर से प्रधान सचिव के आदेश से इस संबंध में आम लोगों के लिए सूचना जारी की गई है। अगली बड़ी खबर की बात तो अस्पताल में बच्चे की मौत के बाद परिजनों का हंगामा। कोडरमा के झुमरी तिलैया के बाईपास रोड स्थित न्यू कामेश्वरी क्लिनिक में गुरुवार को प्रसव के दौरान बच्चे की मौत हो गई। इससे गुस्साए परिजनों ने जमकर हंगामा किया। हालांकि बाद में प्रशासनिक हस्तक्षेप के बाद मुआवजे पर बात बनी। अगली बड़ी खबर की बात को दो खाते में जाएगी योजनाओं की राशि। झारखंड में पहली से बारहवीं कक्षा तक पढ़ने वाले सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं के माता पिता के बैंक खाते में ही योजनाओं की राशि दी जाएगी। यह राशि उन छात्र छात्राओं के माता पिता के बैंक खाते में ही दी जाएगी जिन्हें विभिन्न योजनाओं की राशि जो है डीबीटी के माध्यम से नहीं मिली है। इसके लिए स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा ने सभी डीओ और डीएससी को निर्देश दे दिया है। शिक्षा सचिव ने कहा है कि स्कूली बच्चों को छात्रवृत्ति, पोशाक, साइकिल, स्कूल किट और अन्य जो है योजनाओं के लिए राशि डीबीटी के माध्यम से बैंक खाते में उपलब्ध कराई जाती है। कई छात्र छात्राओं का बैंक खाता नहीं होने से वे अब तक इससे लाभान्वित नहीं हो सके हैं। ऐसे छात्रों का बैंक खाता जो खोलने डाकघर में खाता खोलकर योजनाओं का लाभ देने का निर्देश दिया गया है। इसके अलावा जनधन खाता या फिर जो है बच्चों के माता पिता के बैंक खातों में इन योजनाओं की राशि दी जा सकती है। अगली बड़ी खबर की बात तो आज से दो दिन बंद रहेगी बस सेवा। होली और शब ए बारात को लेकर रांची जाने वाली बस सेवा दो दिन तक बंद रहेगी। रंगवी बस के एजेंट समीम अहमद ने बताया है कि गुरुवार की शाम साहिबगंज से रांची, धनबाद सहित अन्य रूट की गाड़ियां खुली। शुक्रवार व शनिवार को बस नहीं चलेगी। इस दिन होली और शब ए बारात है। सभी गाड़ियों का संचालन रविवार की शाम से शुरू होगा। अगली बड़ी खबर की बात तो झारखंड ओलंपिक एसोसिएशन ने किया होली मिलन समारोह का आयोजन, गुलाल लगाकर दी एक दूसरे को शुभकामनाएं। गुरुवार को यहां मोराबादी मैदान स्थित झारखंड ओलंपिक एसोसिएशन कार्यालय में होली मिलन समारोह का आयोजन किया गया। यहां एसोसिएशन के सदस्यों ने एक दूसरे को गुलाल लगाकर एवं गले मिलकर होली की शुभकामनाएं दी। अगली बड़ी खबर की बात तो अवैध कोयला कारोबारियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई, आठ ट्रक पर लदा 200 टन कोयला जब्त, छह को जेल। झारखंड के धनबाद जिले में अवैध कोयला कारोबारियों के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की गई है। इस दौरान आठ ट्रकों से करीब 200 टन कोयला जब्त किया गया है। पुलिस ने इस मामले में छह आरोपियों को जेल भेजा है। राजगंज थाना क्षेत्र के हिरक रोड स्थित हार्ड कोक भट्टे के समीप से बीती रात को अवैध कोयला लदे आठ ट्रकों को पुलिस ने जब्त किया है। जब्त ट्रकों में करीब 200 टन अवैध कोयला लादा पाया गया है। अगली बड़ी खबर की बात तो पलामू एवं गढ़वा में सौर पार्क निर्माण की मिली स्वीकृति। बीडी राम रांची स्थित और मांझी के गेतलसूद डैम पर 100 मेगावाट क्षमता के एक फ्लोटिंग सौर पार्क एवं पलामू संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत पलामू एवं गढ़वा के अलावा देवघर एवं सिमडेगा में 20-20 मेगावाट की चार सौर पार्क स्थापित की जाएगी। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय ने इसकी स्वीकृति प्रदान कर दी है। यह जानकारी पलामू के सांसद बीडी राम के प्रतिनिधि अखिलनाथ दुबे ने दी है। उन्होंने बताया है कि पलामू संसदीय क्षेत्र के अंतर्गत मलय डैम पलामू एवं जो है अनंत राज डैम गढ़वा के साथ साथ मलय नहर एवं ऊपरी जो है करारबार नहर के किनारे सोलर पैनल बैठाने की सहमति मिली है। इसे लेकर झारखंड सरकार से स्थल चिन्हित कर प्रपोजल की मांग की गई है।
तो ये थी आज की झारखंड के टॉप बड़ी खबरें। इसी तरह झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर देखने के लिए आप हमारे चैनल न्यूज झारखंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको झारखंड की हर छोटी बड़ी खबर का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, हमें दीजिए इजाजत, फिर मिलते हैं नेक्स्ट न्यूज में।